नमस्कार दोस्तों, Prisha Academy में आपका स्वागत है और इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं PhonePe का जो लेटेस्ट term insurance plan आया है उसके बारे में। PhonePe ने अपना term plan लॉन्च किया है और 2021 में जो लोअर मिडिल क्लास या स्टूडेंट है, हाउस वाइफ है, उनके लिए बेस्ट प्लान आने वाला है PhonePe का। और इस वीडियो में आपको इस term plan से जुड़ी हुई संपूर्ण फीचर्स, जानकारी सारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि अगर ये प्लान आप बाय करना चाहते हैं तो आप कैसे बाय करेंगे और क्या आपको ये प्लान बाय करना चाहिए या नहीं चाहिए। अगर ये प्लान बाय करना है तो किसको ये प्लान बाय करना है और किन लोगों को ये प्लान बाय नहीं करना है, ये पूरा कंपैरिजन हम करेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ मैं आपको इसको ऑनलाइन बाय करके भी बताने वाला हूं कि ऑनलाइन आप इसको कैसे परचेज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी मिलेगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं इसकी कि PhonePe का जो ये term plan है वो मिला कैसे, क्योंकि PhonePe एक रजिस्टर्ड insurance कंपनी नहीं है और भारत में insurance बेचने के लिए एक insurance कंपनी को ईडा के पास रजिस्टर्ड होना बहुत जरूरी है। तो PhonePe का ये जो term plan है वो इन्होंने आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ के साथ लॉन्च किया है, यानी इसका जो ओनर होगा प्लान का वो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल होगा और ये जो प्लान है वो कस्टमाइज किया गया है PhonePe कस्टमर्स के लिए। तो प्लान का ओनर जो है वो है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल और PhonePe इसको सेल करेगा और PhonePe कस्टमर्स के लिए ये एक कस्टमाइज्ड term plan रहेगा। प्लान की फीचर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे कम से कम 18 वर्ष का व्यक्ति और मैक्सिमम 50 वर्ष की उम्र तक इस प्लान को लिया जा सकता है। 18 वर्ष से कम के लोग और 50 वर्ष से अधिक के लोग ये प्लान नहीं ले पाएंगे। वहीं पे अगर मिनिमम PhonePe membership की बात करते हैं तो आपको कम से कम प्लान लेते टाइम तीन महीने से PhonePe का मेंबर होना बहुत जरूरी है। अगर आप PhonePe के नए मेंबर हैं तो आपको पहले मेंबरशिप लेना पड़ेगा और उसके तीन महीने बाद ही आप ये प्लान बाय कर पाएंगे। Minimum Period यहाँ पे तीन महीने का आपको कम से कम पॉलिसी लेना पड़ेगा और मैक्सिमम आपको पॉलिसी मिलेगा वो बारह महीने का मिलेगा। बारह महीने के बाद आपको पॉलिसी को दोबारा से रिन्यू करवाना पड़ेगा और उसके बाद ये पॉलिसी आप कंटिन्यू कर पाएंगे। यानी हर बारह महीने बाद आपका पॉलिसी होगा वो रिन्यू होगा। रिन्यू और प्रीमियम पेमेंट में दोनों में डिफरेंस रहता है। जब आप रिन्यू करवाते हैं पॉलिसी को तो वहां पे प्रीमियम अमाउंट होती है वो आपकी चेंज हो सकती है, जबकि आप लॉन्ग टर्म जो प्लान्स लेते हैं जहां पे पचास साल का, चालीस साल का, तीस साल का आप term plan लेते हैं, वहां पे आपका प्रीमियम होता है वो फिक्स रहता है throughout the policy, premium change नहीं होता है। लेकिन जहां भी रिन्यूअल वाली पॉलिसीज होती है वहां पे प्रीमियम होता है वो हर साल चेंज होता रहता है।
तो एल जो PhonePe का ये प्लान है ये हर बारह महीने बाद रिन्यू होगा, तो कम से कम आपको तीन महीने का, मैक्सिमम बारह महीने का प्लान लेना पड़ेगा। मिनिमम इनकम की बात करते हैं तो आपकी PhonePe बोलता है अगर इनकम एक लाख रुपए है या उससे ज्यादा है तो आप ये PhonePe का term plan ले सकते हैं। Sum Assured आपको कम से कम एक लाख का और अधिकतम बीस लाख का Sum Assured लेना पड़ेगा। Premium है जो एक सौ उनचास रुपए पर साल रहेगा, यानी हर सालाना Premium आप अगर एक लाख का Sum Assured लेते हैं तो एक सौ उनचास रुपए रहेगा और अगर बीस लाख का Sum Assured लेते हैं तो तीन हजार पांच सौ सत्रह रुपए आपको सालाना Premium पे करना पड़ेगा। यानी आपको एक सौ उनचास रुपए में Premium insurance मिलना शुरू हो जाता है। हर दिन लगभग आधा रुपए से भी कम में आपको term plan मिल जाता है। और इसमें एक एक्सेप्ट है, सुइसाइडल जो डेथ होती है वो इसमें इंक्लूड नहीं होगी। इसके अलावा natural death, accidental death या किसी natural calamit के कारण या कोई बीमारी के कारण डेथ होती है वो सारी इसमें शामिल रहेगी। अब हम बात कर लेते हैं इसको ऑनलाइन आप कैसे बाय कर सकते हैं, तो आइए इसको देखते हैं। और ऑनलाइन बाय करने के लिए आपको क्या करना है, PhonePe की ऐप पे जाना है। PhonePe की ऐप पे जाने के बाद यहाँ पे आप नीचे देखेंगे तो home, stores, switch and my money and history है। तो हमें क्या करना है, माई मनी पे क्लिक करना है। माई मनी पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस ओपन होते हैं। तो हमें जाना है insurance पे। फर्स्ट ऑप्शन है वो है टर्म लाइफ का। तो आपको क्या करना है, टर्म लाइफ पे क्लिक करना है। उसके बाद ये ऑप्शंस ओपन होते हैं, यानी आपके पास चार विकल्प रहते हैं, बीस लाख, दस लाख, पांच लाख और एक लाख का। आप जो चाहे चुन सकते हैं। एक साल की वैलिडिटी के साथ है सारे प्लान। तो एक लाख का अगर आप प्लान चुनते हैं तो आपका Premium रहता है एक सौ उनचास रुपए सालाना। और इसके बेनिफिट भी आप देख सकते हैं क्या है पॉलिसी के बेनिफिट। तो आप बेनिफिट पे क्लिक करेंगे तो पॉलिसी के बेनिफिट्स आ जाएंगे। और उसके बाद आप इसको क्लोज कर दीजिए। ऊपर एक्स आ रहा है, जो क्रॉस का चिन्ह आ रहा है वहां पे आप इसको क्लिक करके क्लोज कर दीजिए। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इस पर डिटेल्स भर देते हैं। आपको अपना नाम, date of birth, email ID, pin code, gender, ये सारी डिटेल्स भरनी है। चूंकि मैं ये पॉलिसी बाय नहीं कर रहा हूं तो मैं यहाँ पे कोई रैंडम नाम लिख रहा हूं। और डेट ऑफ बर्थ हम लेके चलते हैं एक जनवरी उन्नीस सौ नब्बे, एक रैंडम डेट लेके चलते हैं। इकतीस वर्ष के व्यक्ति के लिए ये पॉलिसी क्या रहेगी, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ और ये सब डाल करके सिलेक्ट कर सकते हैं। ईमेल आईडी यहाँ पे मैं रैंडम ईमेल आईडी डाल रहा हूँ। आप अगर पॉलिसी बाय करना चाहते हैं तो करेक्ट ईमेल आईडी डालिए यहाँ पे, ताकि पॉलिसी आपकी उसी ईमेल आईडी पे डिलीवर की जाएगी। इसलिए गलत ईमेल आईडी आपको नहीं डालना है। ईमेल आईडी डालने के बाद आप अपना पिन कोड यहाँ पे डाल दीजिए। और पिन कोड डालने के बाद हम अपना जेंडर जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं, मेल, फीमेल या थर्ड जेंडर जो भी है आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिए। और उसके बाद आपको करना है कंटिन्यू पे। कंटिन्यू पे करेंगे तो ये आपसे नॉमिनीज की डिटेल्स पूछेगा, तो आप जो भी नॉमिनी बनाना चाहते हैं उनकी डिटेल्स भर सकते हैं। यहाँ पे आप father, mother, wife, husband, son, daughter, इनको वो नॉमिनीज बना सकते हैं। नॉमिनी का नाम आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। नाम वही लिखे जो नॉमिनी की आईडी प्रूफ में हो।
और डेट ऑफ बर्थ भी आपको वही डालना है जो नॉमिनी की आईडी प्रूफ, जैसे पैन कार्ड, आधार कार्ड, इनमें ड्राइविंग लाइसेंस, इनमें जो नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ हो वही आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है। इसके बाद में आपसे कंडीशंस पूछा जाएगा कि आपको किसी प्रकार की कोई बीमारी और ये सब तो नहीं है, अगर है तो आपको फिर इन पे टिक नहीं करना है। फिर आपको कंसेंट भर देना है यहाँ पे और अब आपको करना है पे पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते टर्म्स एंड कंडीशन को रीड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। पे पे क्लिक करेंगे, आपसे अलग अलग विकल्प पूछा जाएगा। आपके पास ऑप्शन है भीम यूपीआई, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड। तो आप debit card, credit card, भीम यूपीआई अपने डिटेल्स है वो यहाँ पे डाल सकते हैं। डालने के बाद आप नीचे पे पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका प्रीमियम पेमेंट हो जाएगा, पॉलिसी आपको मिल जाएगी। मैं यहाँ पे पॉलिसी बाय नहीं कर रहा हूँ इसलिए डिटेल्स नहीं करूंगा। तो ये लास्ट प्रोसेस है, आपको पेमेंट करेंगे, पॉलिसी मिल जाएगा। पॉलिसी से रिलेटेड अगर आपको कोई क्वेरी हो तो आप डायरेक्ट जो फोन पे है उनसे संपर्क करें। और ये पॉलिसी है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ बेच रहा है तो आपको आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ की तरफ से कॉल जरूर आएगा, वो आपसे डिटेल लेंगे कि आप ये पॉलिसी बाय करना चाहते हैं या नहीं। तो अगर आप उनसे कुछ डिटेल्स पूछना चाहते हैं तो आप तभी भी उनसे डिटेल्स पूछ सकते हैं। एक बार पॉलिसी आपको मिल जाता है उसका वर्डिंग जरूर पढ़ लीजिएगा और उसके बाद ही डिसाइड कीजिए कि पॉलिसी रखना है या नहीं रखना है। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि क्या आपको ये पॉलिसी खरीदना चाहिए। तो दोस्तों इस पॉलिसी की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पे आपको क्या मिलता है, फोन पे का कस्टमर है उनके लिए ये पॉलिसी अच्छा है, क्योंकि आप फोन पे के कस्टमर है, पूरी डिटेल्स केवाईसी और सब आपने करवा रखा है अगर, तो आपको किसी प्रकार का पेपर वर्क की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक हैसल फ्री आप पॉलिसी प्री बाय कर सकते हैं, किसी प्रकार के हेल्थ चेकअप की यहाँ पे रिक्वायरमेंट आपको नहीं रहती है। अगर आप छोटे पीरियड के लिए term plan लेना चाहते हैं, तीन महीने के लिए, एक साल के लिए term plan लेना चाहते हैं, दो साल के लिए, तो भी आपके लिए ये term plan अच्छा है, क्योंकि इतना शॉर्ट टर्म का कोई भी आपको term plan नहीं मिलेगा मार्केट में। तो एक दो साल का term plan अगर आप लेना चाहते हैं, पांच साल तक भी लेना चाहते हैं, तो भी आप फोनपे का term plan ले सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए सजेस्टेड नहीं है। इसमें क्या है, Sum Assured अमाउंट कम है, तो अगर आप एक लाख का या आपकी इनकम प्रूफ नहीं है उनके लिए, लोगों के लिए भी ये term plan अच्छा है। लेकिन मैं ये बोलूंगा कि जैसे बोला जाता है कि आपकी सालाना इनकम है उससे लगभग बीस से तीस गुना आपको term plan लेना चाहिए। तो यहाँ पे जो term plan दिया जा रहा है उसकी मैक्सिमम जो राशि है वो बीस लाख रुपए, जो कि बहुत कम है। आपको आइडियली पचास लाख से एक करोड़ का term plan कम से कम लेके रहना चाहिए, जिस प्रकार की महंगाई बढ़ती जा रही है। तो इस प्रकार से ये term plan अगर बड़ी अमाउंट में आप जाना चाहते हैं तो आपके लिए ये सूटेबल नहीं होगा। इतना ही नहीं दोस्तों, आप जो प्रीमियम पे करते हैं वो रिन्यूअल होता है। यहाँ पे रिन्यूअल का मतलब है आपका प्रीमियम होगा वो जनरल insurance की तरह सालाना चेंज होता रहेगा। आज हो सकता है आपका प्रीमियम एक सौ उनचास रुपए आ रहा होगा, पांच साल बाद अगर इसी पॉलिसी को आप कंटिन्यू रिन्यू करते रहेंगे तो हो सकता है ये प्रीमियम आपका साढ़े चार सौ पांच सौ रुपए भी हो सकता है और प्रीमियम कम भी हो सकता है, ये फ्यूचर में डिसाइड होगा। लेकिन जब आप long term term insurance plan buy करते हैं, जैसे आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का भी कर लीजिए, आई प्रोटेक्ट होता है, H D F C click to protect है, L I C tech term है, इस टाइप का कोई प्लान बाय करते हैं आप तो आपका through out the premium period होगा वो Premium सेम रहेगा। हालांकि टैक्स को लेकर के थोड़ा बहुत उन्नीस बीस चेंज होता है, लेकिन बाकी मोर एंड लेस आपका Premium जो होता है वो सेम रहता है। इसलिए Premium जो चेंज है वो एक फीचर इसकी है, वो भी मुझे अच्छी नहीं लगी। तो इस प्रकार से आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको PhonePe से रिलेटेड जो, जो term plan है उससे रिलेटेड जितनी भी जानकारी थी आपको मिल गई होगी। और आप वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Keep watching Prisha academy.